Welcome students. The topic of our lecture is Flag Smut of Wheat, गेहूं का ध्वज कंड रोग। Disease was first reported in South Australia in 1868। सबसे पहले जो है 1868 में दक्षिण ऑस्ट्रेलिया में इस रोग को रिपोर्ट किया गया था और उसके बाद से विश्व में जितने भी वीट ग्रोइंग एरियाज हैं, गेहूं उत्पन्न करने वाले क्षेत्र हैं, उसमें जो है ये रोग पाया जाता है। भारतीय उपमहाद्वीप में सबसे पहले 1918 में, नाइनटीन एटी, 1918 में ये रिपोर्ट जो है डिजीज़ ऑब्जर्व की गई और इस उपमहाद्वीप में और भारत में जो है नदर्न रीजन में विशेषतः से, विशेषतया ये रोग जो है पाया जाता है। हालांकि यह रोग व्यापक रूप से तो भारत में नहीं पाया जाता है, परंतु अन्य जो है स्मट डिजीजेज़ के समान अगर यहाँ पर भी अगर फेवरेबल कंडीशन हो और ससेप्टेबल होस्ट हो तो फिर यह रोग जो है भयंकर रूप धारण कर सकता है और जो है इस गेहूं की फसल को काफ़ी नुकसान पहुंचा सकता है। सिम्टम्स की बात करें हम तो हमें इस रोग के लक्षण इस तरह से नज़र आते हैं। इस रोगग्रस्त, ये रोगग्रस्त पौधा है, उसकी शूट से लीव्स और ये इसके स्पोर। इस सिम्टम्स को देखकर हम कह सकते हैं कि इसमें जो है रोग का प्रभाव, इस रोग में रोग का प्रभाव मुख्यतः ये कल्म और लीव्स और लीव शीथ, लीव शीथ और लीव्स, पत्तियां और पर्णाच्छद, ये सबसे ज़्यादा प्रभावित भाग होते हैं इस रोग में। और अगर इन्फेक्शन सीवियर हो, बहुत ही ज़्यादा हो, तो इसमें जो है कल्म भी प्रभावित होती है। तो मोटे तौर पर लीफ एंड लीफ शीथ, पर्ण और पर्णाच्छद, ये जो है सबसे ज़्यादा मात्रा में प्रभावित होते हैं। और अगर इन्फेक्शन सीवियर हो तो कल्म या स्टेम जो है वो भी इससे रोगग्रस्त हो जाते हैं। इसमें जो इन्फेक्शन होता है इस रोग में, इस रोग में जो है होस्ट और इन्फेक्शन सीडलिंग स्टेज में होता है और तब तक इसके अंदर होस्ट रहता है जब तक कि क्रॉप मैच्योर नहीं हो जाती है, तब तक इसके अंदर वो सर्वाइव करता है। और इसमें जो रोगग्रस्त पत्तियां हैं कि वे जो है लीफ और लीफ शीथ इन्फेक्टेड हो गई, तो इसमें जो इन्फेक्टेड लीफ है वो क्या है, ट्विस्टेड हो जाती है। Leaf sheath, infected leaf sheath और लीव्स बिकम ट्विस्टेड, उसमें जो है ऐंठन आ जाती है, ऐंठ जाती है पत्तियां। और उसमें जो क्या होता है कि ड्रूपिंग हैबिट या फ्लैगिंग फ्लैगिंग टाइप की हो जाती है। इसका अर्थ ये हुआ कि पत्तियाँ जो है गिर करके लटक जाती है और जैसे ध्वज लहराता हुआ कैसे रहता है, उसी तरह से ये भी जो है लटकी हुई पत्तियाँ हवा के साथ में लहराती हुई रहती है और आखिर में जो है ये मुरझा जाती है, विदरिंग हो जाती है। जैसे अभी ये फ्लैगिंग नेचर की ड्रूपिंग हैबिट की पत्तियाँ हैं और ये पत्तियाँ फिर बाद में जो है इस तरह से इकट्ठी हो जाती है और मुरझा जाती है। तो इस तरह की जो है सिम्टम्स हमें इस रोग में नज़र आते हैं। और उसके बाद जो फ्लैगिंग लीव्स है, जो पत्तियाँ ध्वजाकार हो गई है, वो जल्द ही गिर जाती है और पूरा का पूरा प्लांट जो है कोलैप्स हो जाता है और वो जड़ जाता है। Flagging leaves are set down, set soon and whole plants collapses. उसके बाद हम स्टेम की बात करें, culms of infected plants generally do not produce ears and thus remain sterile. कि जो इसका इन्फेक्टेड कल्म जो है, इसकी स्टेम है, उसमें सामान्यतः बाली नहीं बनती है और बाली नहीं बनने की वजह से वो स्टेराइल रहता है, बंदे हो जाता है। और अगर उसमें बाली बनती है और दाने बन भी जाते हैं तो वो दाने जो है काफ़ी सिकुड़े होते हैं और बेकार हो जाते हैं। If grains are form they are shrivels. दाने जो है सिकुड़ जाते हैं। अब हम इस पत्तियों को देखें, इस लीव्स को देखें तो हमें यहाँ पर कुछ स्पॉट नज़र आ रहे हैं, greyish black, brown to greyish black spot नज़र आते हैं। ये पूरे के पूरे जो स्पॉट है ये एक स्ट्रिक्स के रूप में, धारियों के रूप में पूरी लेंथ पर जो वीन्स होती है उस वीन्स के पैरेलल समानांतर सिरा विन्यास पाया जाता है, मोनोकॉट लीफ। और इस सिराओं में जो समानांतर क्रम में जो है इसमें ये स्ट्रिक्स पाई जाती है या फिर इसे कह सकते हैं स्वोलन बैंड, रेखीय पट्टियाँ, फूली हुई रेखीय पट्टियाँ इसके अंदर हमें नजर आती है, जो ग्रेस ब्लैक या ब्राउन कलर की होती है, वो हमें इस तरह लीफ और लीफ शीथ पर नजर आती है। और ये जो स्ट्रिक्स और जो रेखीय पट्टियाँ जो बनती है, स्वोलन पट्टियाँ बनती है, वो पट्टियाँ पूरी लीनियर ऑर्डर बनती है, रेखीय क्रम में बनती है। और ये रेखीय क्रम वास्तव में किससे बनता है? यहाँ पर सोरस डेवलप होते हैं, सोराई डेवलप होते हैं। सोराई क्या होता है? Group of teliospore, smut spore. तो वो जो है सोराई डेवलप होते हैं जो होस्ट एपिडर्मिस के नीचे की ओर मेसोफिल टिश्यूज में डेवलप होते हैं, बीनीथ द होस्ट एपिडर्मिस की पूरी की पूरी धारियाँ हैं और वो धारियाँ जो है वहाँ पर सोराई डेवलप हो जाते हैं उसके एपिडर्मिस के नीचे। और उसके बाद क्या होता है कि इस तरह से सोराई डेवलप होने के बाद में होस्ट एपिडर्मिस रप्चर हो जाएगी, बस्ट हो जाएगी और ब्लैक पाउडरी मास जो है वो स्पोर का वहाँ से एक्सपोज हो जाएगा। जो काला जो है पाउडरी चूर्ण जो है वो वहाँ से जो कि टीलियोस्पोर होता है वो वहाँ से एक्सपोज हो जाएगा। और चूँकि जैसे ही एक्सपोज होता है तो जो लीफ है जिस पर रेखीय पट बने हुए हैं, जो धारियाँ बनी हुई हैं, पूरी की पूरी धारियों की जगह वो पत्ती जो है पूरी की पूरी फट जाती है, दोनों तरफ से फट जाती है, रप्चर हो जाती है। इस तरह से कि ये जो रेखीय पट्टियाँ हैं, स्ट्रीक्स है और जो बैंड बने हुए हैं, सोलन बैंड बने हुए हैं, इस बैंड की जगह पूरी की पूरी पत्तियाँ जो है रप्चर हो जाएगी, फट जाएगी। तो इस तरह से हम जो है इस रोग के जो है लक्षण या फिर रोग को जो हम पहचान कर पाते हैं, जब इसके ऊपर लीनियर बैंड्स बनते हैं, स्वोलन बैंड्स बनते हैं, तब हम इस रोग को पहचान पाते हैं। और हालांकि एंजिल ने 1934, एंजिल 1934, एंजिल के अनुसार अगर हम इस फ्लैग Smut को ना कि हम केवल तभी पहचान पाते हैं जब उस पर रेखी पट्टियां बनती है या फिर सोलन बैंड्स बनते हैं, बल्कि हम उसको अर्ली स्टेज में पहचान सकते हैं, क्योंकि इसमें जो है प्रारंभिक अवस्था में जो सीडलिंग स्टेज होती है उसमें कोलियोप्टाइल में ऐंठन आ जाती है और कोलियोप्टाइल मुड़ जाता है और मुड़ने के बाद में उस पर जो है ब्लीच्ड स्पॉट बन जाते हैं। तो हम उस ब्लीच्ड स्पॉट को देख करके और कोलियोप्टाइल की ऐंठन को देख कर भी करके भी हम इस रोग को पहचान सकते हैं, इस रोग के लक्षणों को। At early seedling stage, coleoptile become twisted and bent, having bleached spots. विरंजित धब्बे बन जाते हैं कोलियोप्टाइल के ऊपर, कोलियोप्टाइल मुड़ जाता है, उसमें ऐंठन ऐंठन आ जाती है। तो इस ऐंठन के हिसाब से, इस ऐंठन को देख करके भी हम इस रोग को पहचान पाते हैं, इस रोग के लक्षणों का प्रारंभ में ही पता लगा सकते हैं। तो ये इस रोग के लक्षण हुए फ्लैग Smut of Wheat के, जो मोटे तौर पर लीफ और लीफ शीथ पर दिखाई देते हैं और सीवियर कंडीशन में इसमें स्टेम पर भी नजर आते हैं और लीफ और लीफ शीथ पर इस पर स्ट्रीक्स बन जाती है, धारियाँ बन जाती है और ये धारियाँ जो है सोराई के डेवलप होने से बनती है और यहाँ से ये लीफ रप्चर हो जाती है, बस्ट हो जाती है और ये स्पोर जो है यहाँ से एक्सपोज हो जाते हैं। उसके बाद हम देखते हैं कॉजल ऑर्गेनिज्म, कि इस रोग का जो पैथोजन कौन सा है। इस फ्लैग Smut of Wheat का पैथोजन यूरोसिस्टिस ट्रिटिसाई, यूरोसिस्टिस ट्रिटिसाई या फिर इसको हम कह सकते हैं दूसरी भाषा में इसको हम यूरोसिस्टिस एग्रोपायराई के नाम से भी जानते हैं। यूरोसिस्टिस एग्रोपायराई, यूरोसिस्टिस बेसिडियोमाइसिटीज क्लास का मेंबर है, order Ustilaginales, family Tiliaceae, genus Urocystis, species tritici और एग्रोपायराई। जो पैथोजन है यूरोसिस्टिस ट्रिटिसाई और एग्रोपायराई पैथोजन है।
अब हम देखते हैं इस पैथोजन के बारे में कि इसका जो है माइसीलियम और इसके स्पोर किस तरह के होते हैं। बेसिडियोमाइसिटीज क्लास का मेंबर है तो नेचुरली इसके अंदर well developed branched septate mycelium होगा और इसके अंदर जो है डाइकैरियोटिक कंडीशन होगी। दो तरह के प्राथमिक कवकजाल, प्राइमरी माइसीलियम मोनोकैरियोटिक और सेकेंडरी माइसीलियम डाइकैरियोटिक। इसके अंदर जो Smut स्पोर या टीलियोस्पोर बनते हैं वो एक स्पोर बॉल के रूप में बनते हैं। ये एक पूरी पूरी बॉल है, ये एक पूरी पूरी Smut बॉल, ये एक Smut बॉल है और एक सोराई में कई Smut बॉल पाई जाती है, कई जो कि क्लोजली पैक्ड होती है, एक दूसरे से कॉम्पैक्टली पैक्ड होती है। In each sori there are numerous closely packed ball. और अगर हम हर बॉल को देखें, each ball consist of one to six, mostly three fertile teliospore. Her ball के अंदर ये एक स्पोर बॉल है, इस बॉल में जो है एक से छः तक और सामान्यतया जो है तीन तक फर्टाइल ब्राउन टीलियोस्पोर पाए जाते हैं, Smut स्पोर पाए जाते हैं। और ये जो है अपने चारों तरफ एक छोटी सी और इलिप्टिक और फ्लैटेंड चपटी पीले रंग की बंदी कोशिकाओं से घिरी रहती है। कि जो Smut बॉल है, इस Smut बॉल के अंदर सामान्यतः टीलियोस्पोर पाए जाते हैं जो कि तीन तक पाए जाते हैं। और ये Smut स्पोर या टीलियोस्पोर अपने चारों तरफ कुछ इलिप्टिक सेल्स और फ्लैटेंड सेल से घिरे रहते हैं जो पीले रंग की होती है। और ये सेल स्टेराइल सेल्स होती है, बंदी कोशिकाएं होती है। और इस तरह से टीलियोस्पोर और ये स्टेराइल सेल मिल करके और Smut बॉल का निर्माण करती है। अब हम टीलियोस्पोर को देखें कि इस स्टेराइल सेल के अंदर जो टीलियोस्पोर है वो कैसे होते हैं कि टीलियोस्पोर जो है गोलाकार या उपगोलाकार, स्फेरिकल और सब स्फेरिकल से लगा करके और अंडाकार तक होते हैं और स्मूथ वॉल्ड होते हैं, चिकनी भित्ति वाले होते हैं, रेडिश टू ओलिवेसियस, रक्ताभ से जैतूनी कलर के, रेडिश टू ओलिवेसियस, ये जो है स्मूथ वॉल्ड होते हैं, spherical, sub spherical to oval, smooth walled, reddish to olivaceous, इस तरह के होते हैं। अब जो स्पोर है, Smut स्पोर या टीलियोस्पोर है, यहाँ इसके अंदर ही जर्मिनेट होता है इस बॉल के अंदर और जर्मिनेट होकर के और प्रोमाइसिलियम का निर्माण करता है। ये प्रोमाइसिलियम बन गया, यहाँ से जर्मिनेट हुआ इसके अंदर, इसमें बॉल के अंदर, और यहाँ पर जो है ये प्रोमाइसिलियम बन गया।
और ये प्रोमाइसिलियम आगे चल करके और एक से चार तक प्राइमरी स्पोरिडिया प्राइमरी स्पोरिडिया बनाएगा अपने डिस्टल एंड पर, और ये प्राइमरी स्पोरिडिया स्पोरिडिया जो है आगे जर्म ट्यूब बनाएगा और दो अपोजिट स्ट्रेन की जर्म ट्यूब मिल करके और वापस जो है डाइकैरियोटिक कंडीशन एस्टेब्लिश करेंगे। डाइकैरियोटिक उसको हम कहते हैं इन्फेक्शन हाइफी, इन्फेक्शन संक्रमण सूत्र, संक्रमण सूत्र बन जाते हैं। और वो कैसे एस्टेब्लिश होंगे? Fusion between two germ tube arising from two primary sporidia, कि जो दो प्राइमरी स्पोरिडिया है उस प्राइमरी स्पोरिडिया से जो जर्म ट्यूब निकलेगी वो जर्म ट्यूब उनके बीच में फ्यूजन होगा और डाइकैरियोटिक हाइफी या इन्फेक्शन हाइफी उससे बनेगी। यही इन्फेक्शन हाइफी जो है यंग सीडलिंग टिश्यूज़ में आक्रमण करती है। Dikaryotic infection hyphae invades the young seedling tissues. जो है नवोद्भिद होता है, प्लांट होता है, उस, उस उसके उत्तकों को संक्रमित करता है। अब हम देखते हैं डिजीज साइकिल, रोग चक्र। रोग चक्र सबसे पहले हम देखते हैं कि ये सीड बॉर्न है या soil borne. Disease is soil borne as well as seed borne, कि ये जो है मृदोड और बीजोड दोनों ही तरह की है, सॉइल बॉर्न भी है और सीड बॉर्न। इसका मतलब क्या होता है कि जो प्राइमरी इनोकुलम या प्राइमरी सोर्स है, प्राइमरी इन्फेक्शन है, वो दोनों के द्वारा ही हो सकता है। Pathogen survive in the form of teliospore in leaf trace lying in the soil और externally on the seed surface. जो पैथोजन होता है वो सॉइल में जो लीफ ट्रेस पड़े हैं उसमें जो टीलियोस्पोर रहते हैं उस टीलियोस्पोर के फॉर्म में जो है पैथोजन सर्वाइव रहता है, या फिर जो है सीड है, इन्फेस्टेड सीड है, संक्रमित बीज है, उस पर जो है एक्सटर्नली फॉर्म में रहते हैं, externally on the seed surface. इसलिए इसको कहा गया है कि seed borne as well as soil borne. Disease is systemic, एक सिस्टेमिक डिजीज है, प्लांट्स का हर भाग इससे जो है अफेक्टेड है। And infection takes place at the seedling stage of the plants, कि जो संक्रमण होगा वो सीडलिंग स्टेज में होगा। और हम सॉइल बॉर्न और सीड बॉर्न दोनों की बात कर रहे थे कि दोनों ही तरह से होता है, लेकिन इसमें जो सीड कंटामिनेशन जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है सॉइल इनोकुलम की तुलना में, कि सॉइल इनोकुलम से सीड कंटामिनेशन। इसका अर्थ ये हुआ कि जो इन्फेस्टेड सीड है उससे जो है प्राइमरी इन्फेक्शन ज़्यादा होता है, वो जो है इस डिजीज़ को कोज करने में ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब जो सीड कंटामिनेटेड सीड ग्रो करते हैं, कंटामिनेटेड सीड, वो जिसमें क्या होगा कि वो infection hyphae spore infection hyphae बनेगा और इन्फेक्शन हाइफी क्या करेगा कि सबसे पहले यंग सीडलिंग की कोलियोप्टाइल को पेनिट्रेट करेगा, उसमें आक्रमण करेगा और उसके बाद होस्ट टिश्यूज़ के अंदर इंटरसेलुलर और इंट्रासेलुलर दोनों ही फॉर्म में ग्रो करता रहेगा और तब तक ग्रो करे, करेगा जब तक कि ये स्पोर इसके अंदर नहीं बन जाते हैं, अगर वापस जो है टीलियोस्पोर नहीं बन जाते हैं।
Growing inter as well as intracellularly until it begins to form spores, कि जब तक इसके अंदर स्पोर नहीं बन जाते तब तक ये इसके अंदर ग्रो करता रहेगा। और उसके बाद इसके सिम्टम्स जो है सबसे पहले लीव्स पर, उसके बाद लीफ शीथ और फिर जो है कल्म पर नज़र आते हैं। तो इस तरह से ये डिजीज़ का डिजीज साइकिल की प्राइमरी इन्फेक्शन जो है इसके अंदर जो है इन्फेस्टेड सीड के द्वारा सामान्यतः होता है। और हालांकि इसके अंदर सॉइल बॉर्न जो पैथोजन है और इसके अंदर जो स्पोर पड़े हैं सॉइल डेब्रिस में उसके द्वारा हो सकता है, लेकिन सेकेंडरी इन्फेक्शन जो स्ट्रिक्स है, जो स्वोलन बैंड्स बनते हैं लीफ के ऊपर, लीफ शीथ के ऊपर बनते हैं, उसके स्वोलन बैंड्स के जो है और होस्ट एपिडर्मिस के रप्चर होने के बाद वो स्पोर एक्सपोज होते हैं और एक्सपोज स्पोर जो है वहाँ से एयरबोर्न एजेंसी के द्वारा उड़ करके और हेल्दी प्लांट पर गिरते हैं और सेकेंडरी इन्फेक्शन कॉज करते हैं। तो प्राइमरी इन्फेक्शन सामान्यतः जो है सीडलिंग जो है इस इन्फेक्टेड सीड के द्वारा और सेकेंडरी इन्फेक्शन एयरबोर्न टीलियोस्पोर के द्वारा इसके अंदर होता है। तो ये हमारा जो है डिजीज़ साइकिल कंप्लीट। उसके बाद हम बात करते हैं कंट्रोल मेजर। कंट्रोल मेजर की बात करें तो हमारे सबसे पहले कल्चरल प्रैक्टिसेस कौन-कौन सी है। कल्चरल प्रैक्टिसेस में crop rotation, early sowing, hot weather condition जो है इसमें जो है अगेती बुआई, फसल चक्र अपनाना, हॉट वेदर कंडीशन गर्म वातावरण में चूँकि फेवरेबल कंडीशन अगर मॉइस्ट कंडीशन है तो उसमें ज़्यादा जो है ये डिजीज़ फैलती है, तो हॉट वेदर कंडीशन और इन्फेक्टेड जो डेब्रिस है, जो रोगग्रस्त पौधों में जो इसका इनोकुलम है, जो इन्फेक्टेड डेब्रिस है, उसको नष्ट करना। तो ये सारी सारी कल्चरल प्रैक्टिसेज है, जो कर्षण क्रियाएं हैं, उसके द्वारा भी हम इस रोग को काफ़ी हद तक नियंत्रित कर सकते हैं और उसकी जो इंसिडेंस को रिड्यूस कर सकते हैं। उसके बाद सीड डिसइन्फेस्टेशन। सीड डिसइन्फेस्टेशन कि सीड को जो है, जो इन्फेक्टेड सीड उसको हम कैसे जो है उसको रोग रहित करें, तो इसके लिए हम सीड ट्रीटमेंट करेंगे। और सीड ट्रीटमेंट किसके द्वारा करेंगे? कॉपर सल्फेट के द्वारा और कॉपर कार्बोनेट डस्ट के द्वारा। कॉपर सल्फेट और कॉपर कार्बोनेट डस्ट, इससे हम सीड ट्रीटमेंट करेंगे तो हम जो है सीड को डिसइन्फेक्ट कर, कर सकते हैं। इसके अलावा हम दूसरे जो है केमिकल्स के द्वारा भी सीड ट्रीटमेंट करते हैं और वो केमिकल है Benlate, Vitavax, Bavistin and Captan. इसके द्वारा हम सीड ट्रीटमेंट कर सकते हैं। And then use of resistant varieties की रोग प्रतिरोधक क्षमता वाली किस्में उगा करके भी इस रोग का नियंत्रण किया जा सकता है। जो फ्लैग Smut के लिए जो रोगग्राही रोगरोधी किस्में हैं वह है H B one one three, H B one two one, H W one six one, ये कुछ रोगरोधी किस्में हैं और इसको उगाने से भी इस रोग को हम नियंत्रित कर सकते हैं। तो ये हमारा जो है फ्लैग Smut of Wheat या गेहूं का ध्वज कंठ रोग कंप्लीट हुआ। Thank you.